नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. और mdu university के स्टूडेंट के लिए कुछ नई अपडेट लेकर आया हूं, तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। और जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहां पर आपको डेली अपडेट किया जाता है। तो आप सभी को पता होगा कि जिस प्रकार की यूनिवर्सिटी ने अपडेट सुनने को मिली है कि आपके ONLINE EXAM तो होंगे, लेकिन कुछ शर्तों के मुताबिक, जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था, जिस प्रकार से यूनिवर्सिटी ने आपके ONLINE EXAM की बात तो मान ली है, लेकिन उन्होंने कहा है कि जो कंटेनमेंट जोन में है उनके ONLINE EXAM होंगे और साथ ही साथ जो हरियाणा के बाहर के स्टूडेंट हैं, ठीक है, उनके ONLINE EXAM होंगे। लेकिन जो छात्र हैं उनको ये मंजूर नहीं है, वो लगातार अपना जो है प्रदर्शन जारी किए हुए हैं। दिन रात स्टूडेंट ने वहाँ पर धरना दिया हुआ है, ठीक है। दीपक धनखड़ जी वहाँ पे बैठे हुए हैं और साथ ही साथ अन्य जो स्टूडेंट ग्रुप हैं वो भी मंडे से आपका जो है धरना प्रदर्शन करने के लिए जुड़ेंगे वहाँ पे। मैं आपको पूरी अपडेट दिखाने वाला हूँ। और इसी को लेकर जो आपके वीसी साहब हैं वो अभी तक अपनी बात पे अड़िग हैं, वहाँ पे अड़े हुए हैं कि जो गाइडलाइन जारी की है उसी प्रकार से आपके एग्ज़ाम होंगे, वही शर्तें रहेंगी। लेकिन अब जो है स्टूडेंट जिस प्रकार से धरना दिए हुए हैं तो यूनिवर्सिटी में कहीं ना कहीं ये बात भी है कि हमको जो है स्टूडेंट की बात माननी पड़ेगी, क्योंकि जो स्टूडेंट है वो लगातार अड़े हुए हैं कि हमारी जो है यही मांग है कि हमारे ONLINE EXAM करवाए जाएं और हमने जो स्टडी है वो भी ऑनलाइन की है और हमारी जो क्लासें हैं वो भी सही से नहीं लग पाई है, ना ही हमारा सिलेबस हो पाया है। और यहाँ पे देख लीजिए जो धरने पे बैठे हुए हैं छात्र, दिन रात वहाँ पे बैठे हैं आपके सेकंड गेट पे, वहाँ पे उन्होंने सब्जी बेचने की रिहर्सल की है। उनका ये मानना है कि अगर हमारी ये नहीं मांगे मानी तो हमको जो है कुछ ना कुछ अपने परिवार के पालन पोषण के लिए यही करना पड़ेगा, क्योंकि हमारी ऐसे डिग्री जो है कंप्लीट नहीं होगी। और साथ ही साथ यहाँ पे आपके जो कुलपति जी हैं प्रोफेसर राजबीर सिंह जी, उन्होंने सोमवार को फिर से बैठक बुलाई है आपके ऑनलाइन परीक्षाओं को लेकर, ठीक है, उस पर दोबारा से मंथन किया जाएगा। तो ये कुलपति जी को भी पता है कि कहीं ना कहीं जो स्टूडेंट है वो ज़्यादा प्रदर्शन करेंगे, इसलिए आपका जो ये डिसीजन है वो भी चेंज हो सकता है, ये बात हो सकती है, लेकिन अभी तक कन्फर्म नहीं है, ठीक है। अपनी तैयारी भी आप रखिए। और यहाँ पे मैं आपको पूरी अपडेट दिखा देता हूँ। और जो एबीवीपी है और इनसे है वो भी स्टूडेंट जुड़ेंगे, सोमवार को धरना प्रदर्शन करेंगे आपके ऑनलाइन और ऑफलाइन एग्ज़ाम को लेकर कि हमारे भी जो ONLINE EXAM करवाए जाएं और ये मांगे रखकर वहाँ पे प्रदर्शन किया जाएगा। और आपकी जो स्टडी है वो ऑनलाइन हुई है और ऑनलाइन ही एग्ज़ाम होने चाहिए, ये सभी स्टूडेंट की लगातार मांग है। और ये जो मांग है स्टूडेंट की जायज़ मांग है, क्योंकि आप सभी को पता है कि ONLINE EXAM में कितना हमारा सिलेबस हो पाता है, ना तो हमारी सही से क्लासें लग पाती हैं और ना ही सिलेबस कंप्लीट हुआ है। और जब प्रदेश की अन्य यूनिवर्सिटियाँ ONLINE EXAM करवा रही हैं सभी स्टूडेंट के, तो mdu university को क्या दिक्कत है, ठीक है, वो भी तो सभी को समानता का अधिकार होना चाहिए। और साथ ही साथ जो mdu university है उन्होंने ऐसी गाइडलाइन तैयार की है जैसी अन्य यूनिवर्सिटियों ने किसी ने भी नहीं की है। जैसे आप सभी को पता होगा पंजाब university, Kurukshetra university, CRS university, ठीक है, दिल्ली यूनिवर्सिटी तक सभी ने अच्छी गाइडलाइन जारी की है, लेकिन जो mdu university है उन्होंने ऐसी शर्तें लगाई हैं जो छात्रों को मंजूर नहीं है। और इसी प्रकार से गुरु जम्भेश्वर यूनिवर्सिटी ने भी ऐसी शर्तें लगाई हैं जिसके खिलाफ मंडे को वो भी वहाँ पे प्रदर्शन करेंगे। सोमवार को फिर से बैठक होगी आपके वीसी साहब की, आपके जितने भी डीन अकेडमिक अफेयर के जो ऑफिसर हैं जैसे प्रोफेसर अजय कुमार जी, ठीक है, उनके साथ बैठक होगी कि हमने जो ये अपडेट दी है कि उन स्टूडेंट के एग्ज़ाम होंगे, क्या इसको बदला जाए या नहीं, इसको लेकर दोबारा से जो है चर्चा की जाएगी कि जो हमने ONLINE EXAM की गाइडलाइन तैयार की है क्या उसको बदला जाए, ठीक है। और बदला भी जा सकता है क्योंकि जो स्टूडेंट है वो लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, काफ़ी स्टूडेंट काफ़ी दिनों से बैठे हैं, क्योंकि जिस प्रकार से Kurukshetra University के छात्रों की जीत हुई है उसी प्रकार से mdu university के छात्रों की भी जीत होगी। और जो यूनिवर्सिटी है ये एमडीयू अपने अड़ियल रवैये पर अभी तक अड़ी हुई है, ठीक है। तो जो सोमवार को बैठक होगी उससे पता लगेगा कि आपकी जो यूनिवर्सिटी ने गाइडलाइन तैयार की है ONLINE EXAM को लेकर जो शर्तें रखी हैं क्या उनको बदला जाएगा या नहीं। तो जो भी अपडेट होगी मैं आपको बताता रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपनी जो स्टडी है वो भी रेगुलर रखिएगा, क्योंकि यूनिवर्सिटी का कुछ नहीं पता क्या क्या अपडेट दे, क्या पता वो चेंज ना करे, तो इसलिए अभी जो है कुछ नहीं कहा जा सकता कन्फर्म। अपनी तैयारी जो है आप करते रहिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।